नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Tunisha Sharma करके एक टीवी एक्ट्रेस हैं, आप में से बहुत सारे लोगों ने सुना भी होगा इनको। ये अभी के लिए नहीं रही हैं, पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि इन्होंने सुसाइड किया है या इनका मर्डर हुआ है, अभी के लिए क्लैरिटी नहीं है, क्योंकि कोई भी सुसाइड नोट जहां पे इनकी बॉडी मिली वहां पे पाया नहीं गया। ये रिलेशनशिप में थी एक इंडिविजुअल शीज़ान मोहम्मद खान के साथ, ये भी ओवरऑल आप कह लीजिए एक टीवी एक्टर है, और कुछ दिन पहले ही इनका ब्रेकअप हुआ था, ये लोग सेपरेट हो गए थे। तो अभी के लिए शीज़ान खान को अरेस्ट किया गया है Abetment to सुसाइड चार्जेस को लेके, सेक्शन 306 इनके ऊपर लगाया गया। यहाँ पे basically Abetment to suicide section 306 के रिस्पेक्ट में सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली क्या कहा है, इसको मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। अभी के लिए शीज़ान खान के अगेंस्ट एक रिवल्शन है कि हाँ भाई ओवरऑल इनके साथ रिलेशनशिप में थी, इन्होंने Tunisha Sharma को छोड़ा, उसके बाद उन्होंने सुसाइड कर लिया। हालांकि चूंकि सुसाइड नोट नहीं मिला है तो अभी के लिए पुलिस इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि क्या ये मर्डर है। बहुत सारी रिपोर्ट्स यहाँ पे निकल के आई हैं। जब शीज़ान खान से प्रिलिमिनरी इन्वेस्टिगेशन में पूछा गया कि भाई Tunisha Sharma की मौत की वजह क्या है, तो शीज़ान खान ने बोला कि भाई मैंने तो उनको इसलिए छोड़ा, रिसेंटली जो श्रद्धा वॉलकर और आफ्ताब पूनावाला वाला केस हुआ, इससे पूरे इंडिया में हिसाब हिल गया था, तो अपनी कम्युनिटी के बाहर शादी करना, रिलेशन में रहना मुश्किल हो रहा था, इसलिए मैंने इनको छोड़ दिया। लेकिन Tunisha Sharma की मां का ये बोलना है कि शीज़ान खान के छोड़ने के बाद वो बहुत ज़्यादा मेंटल प्रेशर के अंदर थी। यहाँ पे शीज़ान खान ने शायद ये भी सबमिशंस दिए हैं कि कुछ दिन पहले Tunisha Sharma ने अपनी जान देने की कोशिश की थी, बट उन्होंने एंड टाइम पे बचा लिया, माँ को बोला था ध्यान रखने के लिए, और फिर फाइनली ये इवेंट हो गया। टीवी सेट पे ये इनकी मौत से, Tunisha Sharma की मौत से कुछ समय पहले ही खान के मेकअप रूप में ये थी और वहां पे हो सकता है कुछ बातचीत हुई। तो इस प्रकार की बहुत सी बातें यहाँ पे निकल के आ रही हैं। अब एग्जैक्टली वहां पे देखिए क्या हुआ ये किसी को नहीं पता है। पुलिस इसमें इन्वेस्टिगेशन कर रही है, जब तक पुलिस की फाइनल रिपोर्ट आएगी तब जाके पता चलेगा कि हाँ भाई क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था, सुसाइड था मर्डर था, अभी के लिए नहीं पता है। अब मेन चीज यहाँ पे समझना है Abetment to suicide. Abetment to suicide के लिए अगर आप सेक्शन देखोगे तो section 306 of the Indian Penal Code, if any person commit suicide, whoever abets the commission of such suicide shall be punished with the imprisonment of either description for a term which may extend to 10 years and shall also be liable to fine. मतलब अगर किसी ने सुसाइड कमिट किया और किसी दूसरे इंडिविजुअल ने उसको सुसाइड कमिट करने पे मजबूर किया, तो जिसने मजबूर किया उसको सजा हो सकती है। तो मान लीजिए इस Tunisha Sharma वाले केस में ये प्रूव अगर हो जाता है कि ठीक है भाई शीज़ान खान से रिलेशनशिप को ब्रेकअप करने की वजह से उनकी मेंटल हालत ऐसे हो गई कि उन्होंने सुसाइड कर लिया, तो क्या इस बेसिस पे शीज़ान खान को सजा होगी? क्या उसको कन्विक्ट किया जाएगा सेक्शन 306 के अंदर? इस रिस्पेक्ट में बहुत इंपॉर्टेंट है सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट को समझना। यहां पे एक्चुअली में Abetment to सुसाइड सेक्शन 306 किस प्रकार से ऑपरेट होता है ये आपको पता चलेगा। अभी 12 अक्टूबर 2022 के लगभग की ये न्यूज है, और ये केस कौन सा था? एक दूसरा केस था। केस था Mariano Anto Bruno versus inspector of police. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने अपना जजमेंट सुनाया, और सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट क्या बोलता है, देखिए यहां पे ध्यान से सुनिएगा। To convict a person under section 306 Indian Penal Code, there has to be clear mens rea to commit offence.
मेंस रिया का मतलब होता है कि एक इंसान के दिमाग में एक मेंटल एलिमेंट हो, एक इंटेंशन हो उस क्राइम को कमिट करने का, इसको आप बोलते हो मेंस रिया। तो मेंस रिया मतलब एक इंटेंशन क्राइम को कमिट करने का। तो सेक्शन 306 के अंदर अगर आपको एक पर्सन को कन्विक्ट करना है तो उस पर्टिकुलर पर्सन के अंदर आपको ये प्रूव करना पड़ेगा कि एक इंटेंशन था क्राइम करने का। Okay, it also requires active act और direct act which leads deceased to commit suicide, finding no other option. An act must be such reflecting intention of the accused to push deceased into such a position that he commits suicide. The prosecution आगे has to establish beyond reasonable doubt that the deceased committed suicide and appellant number one abetted the commission of the suicide of the deceased. In the present case, both the elements absent. अब ये प्रेजेंट केस क्या था ये मैं आपको बताता हूँ। ये जिसका 12 अक्टूबर को 2022 को सुप्रीम कोर्ट में जजमेंट दिया था। यहाँ पे एक लेडी ने सुसाइड किया था और उसके हस्बैंड और उसके इन लॉज के ऊपर इल्जाम था कि हैरस किया है उन्होंने उस लेडी को और उसकी वजह से उसने सुसाइड कर लिया। यहाँ पे हस्बैंड और इन लॉज के ऊपर सेक्शन 306 के अंदर आपके लो चार्जेस लगाए गए, तो सेक्शन 498 ए के अंदर चार्जेस लगाए गए थे। सेक्शन 498 क्या है? हस्बैंड और relative of husband of women subjecting her to cruelty. तो बेसिकली हस्बैंड या उसके जो भी रिलेटिव्स हैं वो अगर हस्बैंड की वाइफ एक लेडी को परेशान कर रहे हैं, उसको क्रुएली मतलब you know torture कर रहे हैं, तो उस केस में 3 साल तक की सजा दे सकती। क्रुएलिटी का मतलब यहाँ पे क्या होगा? तो किसी वुमेन को इतना परेशान कर देना कि वो वुमेन सुसाइड कमिट कर ले या फिर कोई एक ऐसा एक्ट कर ले जिससे उसकी जान को खतरा हो या उस वुमेन को हैरेस किया जाए। तो 498 ए और section 306 of the Indian Penal Code के अंदर ट्रायल कोर्ट और Madras high court already husband और इन लॉज को सजा सुना चुकी थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे हस्बैंड और इन लॉज को एक्विट कर दिया, मतलब बाइज्जत बरी कर दिया। मतलब सेक्शन 306 के अंदर सजा सुनानी तो सुप्रीम कोर्ट क्लियर कट ये बोल रहा है कि इमोशंस के बेसिस पे आप यहाँ पे डिसीजन नहीं ले सकते। अगर जैसे फॉर एग्जांपल अगर इस पर्टिकुलर केस में बात करें तुनिशा शर्मा और शीज़ान खान वाले केस में, तो यहाँ पे इमोशन बेसिस पे आप शीज़ान खान को कन्विक्ट नहीं कर सकते। आपको बियॉन्ड डाउट ये प्रूव करना पड़ेगा कि शीज़ान खान के अंदर एक इंटेंट था तुनिशा शर्मा को सुसाइड की तरफ ढकेलने का। सिर्फ आप ये बोलो कि शीज़ान खान ने रिलेशनशिप तोड़ दिया तुनिशा शर्मा के साथ, इस चक्कर में तुनिशा शर्मा प्रेशर को नहीं झेल पाए और उन्होंने सुसाइड कर लिया, तो इस बिना पे आप शीज़ान खान को कन्विक्ट नहीं कर सकते। वो दोनों एक रिलेशनशिप में थे, म्यूचुअल बेसिस पे रिलेशनशिप में थे और शीज़ान खान ने रिलेशनशिप छोड़ी, शादी हुई नहीं थी। तुनिशा शर्मा यहाँ पे डिप्रेशन में चली गई, शीज़ान खान उनके साथ अभी के लिए नहीं रहना चाह रहे थे। इस बेसिस पे बोलो कि शीज़ान खान ने Abetment to सुसाइड किया, ये गलत होगा यहाँ पे। जब तक पुलिस इस बात को विदाउट बियॉन्ड रीजनेबल डाउट ये प्रूव नहीं कर देती कि हाँ भाई शीज़ान खान के अंदर एक इंटेंट था तुनिशा शर्मा को सुसाइड की तरफ ढकेलने का, तब तक प्रूव नहीं हो पाएगा कि हाँ भाई Sheezan Khan is guilty under section 306 of the Indian Penal Code. यही यहाँ पे हुआ था, जो हस्बैंड और इन लॉज थे बेसिकली इनके अगेंस्ट ये इल्जाम प्रूव नहीं हो पाया कि हाँ भाई इंटेंशनली ये सुसाइड करवाना चाहते थे ओवरऑल इस लेडी से जिसकी यहाँ पे मौत हो गई।
और, और मृत्यु से पहले कोई एक डायरेक्ट एक्ट ऐसा होना चाहिए, कोई एक एक्टिव और डायरेक्ट एक्ट ऐसा होना चाहिए जो ट्रिगर की तरह काम करे यहाँ पे सुसाइड के लिए। होता है ना कि इंसान डिप्रेशन में है, अभी डिप्रेशन में तो कई दिनों से है या कई महीनों से है, उस समय पे तो सुसाइड किया नहीं, एकदम से कैसे सुसाइड कर लिया? तो कुछ ना कुछ एक एक्ट था, एक्टिव एक्ट रहा होगा, कोई ट्रिगर रहा होगा जिससे वो सुसाइड की तरफ गया होगा। तो वो ट्रिगर क्या था ये भी यहाँ पे प्रूव करना पड़ेगा प्रोसिक्यूशन को, तब जाके कन्विक्ट किया जा सकता है किसी को सेक्शन 306 के अंदर। तो सेक्शन 306 के अंदर Abetment to सुसाइड की जो प्रोसीडिंग्स चलती हैं वहां पे इमोशंस के लिए कोई भी जगह नहीं है, साफ साफ सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। प्रोसिक्यूशन को बियॉन्ड रीजनेबल डाउट ये प्रूव करना पड़ेगा कि जो एक्यूज्ड है उसने इंटेंशनली मेंस रिया ओवरऑल जो विक्टिम था उसको सुसाइड की तरफ ढकेला, और सुसाइड होने से पहले कोई एक ऐसा एक्टिव एक्ट हुआ जिसने सुसाइड के ट्रिगर की तरह काम किया। सिर्फ ये बोल देना कि एक रिलेशनशिप को टूट जाने भर से एक इंसान डिप्रेशन में था और उसकी वजह से उसने अपनी जान ले ली, तो उस केस में एक्यूज्ड को एक्यूज्ड नहीं माना जाएगा, सेक्शन 306 के अंदर कन्विक्ट नहीं किया जाएगा। तो यहाँ पे बेसिकली अब इस पर्टिकुलर केस में क्या होगा इसके बारे में हमें जानकारी है नहीं। सुप्रीम कोर्ट के इस पर्टिकुलर जजमेंट को आप जरूर याद रखिएगा। जजमेंट का नाम है Mariano Anto Bruno versus inspector of police. Abetment to suicide से रिलेटेड अगर आपके सामने कोई भी क्वेश्चन आता है, चाहे वो मेंस में आए चाहे आपके सामने इंटरव्यू में आए, आप ओवरऑल ये पर्टिकुलर केस को कोट करके बताइए कि सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरली जजमेंट में बोला है कि section 306 of the Indian penal code जहां पे आता है वहां पे इमोशंस के बेसिस पे डिसीजन नहीं दिया जा सकता, वहां पे मेंस रिया प्रूव करना पड़ेगा, criminal intent to push the victim toward suicide ये प्रूव करना पड़ेगा, और सुसाइड से पहले एक डायरेक्ट एक्ट, एक ऐसा एक्टिव एक्ट होना चाहिए जिसने कहीं ना कहीं ट्रिगर पॉइंट की तरह सुसाइड कमिट करने की तरफ ढकेला हो उस इंडिविजुअल को, तब जाके आप कन्विक्शन कर पाओगे सेक्शन 306 इंडियन पीनल कोड के अंदर। I hope कुछ ना कुछ यूजफुल यहाँ पे आपको जानने को मिला हो। Thank you for watching friends. Video को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा लोग सब लेक्चर को शेयर करें। एक और बात बता दूं, ये जो Mariana Anto Bruno versus inspector of police 2022 वाला केस था, इसमें दो सेक्शंस इन्वॉल्व थे, सेक्शन 306 और सेक्शन चार सौ अंठानवे ए। यहाँ पे जो इंडिविजुअल था जिसको गिल्टी पाया गया था ट्रायल कोर्ट और मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा, उसको एक्विट कर दिया गया सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोला सेक्शन 306 Abetment to सुसाइड लग नहीं सकता। रीजन बीइंग कि सुसाइड के लिए एक क्रिमिनल इंटेंट था हस्बैंड इन लॉज का, ये प्रूव नहीं हो पाया, और कोई डायरेक्ट एक्ट था सुसाइड की तरफ ट्रिगर करने के लिए, ये नहीं प्रूव हो पाया। और जब मैरिज चल रही थी, वो लेडी जिंदा थी, तब कोई हैरेसमेंट के चार्जेस लगाए नहीं गए थे, तो उसके मरने के बाद पहले हैरेसमेंट हुआ है या नहीं हुआ है ये आप प्रूव नहीं कर सकते। तो सेक्शन 498 के अंदर ए के अंदर भी कन्विक्ट नहीं किया जा सकता। तो सेक्शन 498 ए और सेक्शन 306 दोनों में जो कन्विक्शन था यहाँ पे हस्बैंड और इन लॉज का, मद्रास हाई कोर्ट और ट्रायल कोर्ट के द्वारा, इसको सेट असाइड कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने और इन दोनों पार्टीज को एक्विट कर दिया।
तो ये ओवरऑल इस केस के बेसिस पे मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि what is basically abetment to suicide. I hope आपको कुछ ना कुछ यूजफुल यहाँ पे जानने को मिला हो। इसलिए मैं कहता हूँ मेरी वीडियोस को पूरा ध्यान से देखा करो। हो सकता है कि ये Tunisha Sharma और Sheezan Khan के टाइटल को देख के बहुत सारे लोग वीडियोस ना देखें पूरी, उनको लगे एक वायरल न्यूज़ है, बट एक्चुअली हर वायरल न्यूज़ में भी कुछ ना कुछ रेलिवेंट होता है। Thank you for watching. ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ लेक्चर को शेयर करिएगा। Have a great day friends, good bye, ध्यान रखिए।